प्रदान कर सके हैं, तो नागरिक्त के साथ ने समझा दू तरीकेता होता है, एक नेचुरल बॉन, एक नेचुरलाइस, नेचुरल बॉन यानि जन्म या ब्लेड रिलेशन के अधार पर नेचुरलाइस यानि जो ओदिनर्स था लेकिन उसने हमारे हैं के नियम शर्टों को यानि जन्म के अधार पर जिसे हम जस्सांग्यूनिस केहते हैं, दुबाराम आपको बता रहे हैं, सिर्जन्षे बाई बड़ रिख इस रेफर्द आज जस्सांग्यूनिस, यानि एक पेरेंट एक या दोनो पेरेंट, यानि या तो इधर मदर और पात है, दोनों मेंसे जो वाड होगा, उनका जो बेटा या उनका जो बेटी होगी, they will be considered as the citizen of any particular country, उनहीं अपने अपने वो बाहन के नेट्टल बाहन के कर्टाइगरी में आजाएंगे, प्योंकि ब्लड रिलेशन के अधार पर उनको नागरिता का अधिकार दे दिया जाता है, दूसरा है citizenship ही प तर्टिकल्व मौल के नावर दून रॉट्वी जाता है। जो कुछ लोग होते हैं, एक citizen एक राजी की नागरित हो जाते हैं, जिसमें वो जन्म लेते हैं। तो कहीं एक ऐसी नागरिक्ता को लेकर कुछ ऐसी क्रेटेरिया हैं जो country-wise पर हो जाते हैं यह सामने आपको पहले भी बताया तो यह जो just solely का concept है यह कहीं एंग्लाइंड में originate हुआ जिसमें यह कहा गया कि इस particular राज में जैन लेने वाला हर वेक्ति जो है उस राजय का नागरिक हो सकता है दूसरी बात हम करते हैं citizenship by marriage बहुत सारी ऐसी countries में आप देखो कि यह विवस्ता है पास्ट्र jeśli एक बहुत टॉसरी में जैनना तो था वेक्ती मजभा चंआ गरेक नागरिक में तो उसको उस राजय की दाःक है उनकी मैरिज की सरिमनी की अधार पर या इस वाधार पर कि उन दोहों ने एक साथ विपितल बॉर्ड को शेयर किया है तो इस एक राजय का नाल रेक है तो उसका जो साथी है उसका जो अमसुकर है उसको भी कही न कहीं उस राजय की नाम देखता दे जाती है अब लास्टर के यह है नेचरलाइजेशन अब हम आपसे पहले ही डिसकस कर चुके है कि हमने कहा दिखका है लीगल ही वो कंट्री में आते हैं जो पूरा करते हैं सारी तो इंकर्डेशन को एक सेट करते हैं और कुछ एक specific time period के लिए अगर उस particular राजमे रह जाते हैं तो उने नाम देखता का अदिकार दे दिया जाता है अभी वर्दमान पर एक प्रेख्ष में ग्लोबल सिटिसिंट्शिक का जो concept है और उन्होंने ग्लोबल सिटिजन्शिक को या नाम देखता की वैश्विक अभारणा के बारे में एक बहुत ही एक सिंपल ची डेपिनिशन दी उन्होंने बोला IF ITTS Aid for the world, IT staff of care for the world यानि हमारे अंदर एक ऐसी feeling जिसमें हम विष्व के बाद की घ्लोबबल सिटिसिंट्शिक की अग्लोबल सिटिन्शिक की kे बारोचनचने की कोशिश कर गये नहीं हमारा कॉंत समाज की तरब हमारा कॉंटिबूइचा की तरब भी उतना ही बनता है तो वेशिक वेश्था को ध्याद में रखके हुए अगर हम अपने रोल और रिस्पोंसिबिलिटीज को फूरा कर रहे हैं अगर अगर हम एक दाजी के नागरी खिल इसके बागलूत हम वेशिक वेश्था में अपना पॉसिटिव कॉंटिबूइचन दे रहे हैं तो हम एक ग्लूबल चिटिजन के कंसेट को अभील कर सकते हैं अग्स्ताम एक इंटरनेशनल नौन गवर्मेंटल और्गनाइसेशन है अग्स्ताम ने भी ग्लूबल सिटिजन को डिफाइन करने की कोशिश करी थी ग अग्स्ताम पर पारें तो कहीं नहीं हम एक ग्लूबल सिटिजन के कंसेट को आगे लेके चाह सकते हैं आज की चर्चा का जो लास्ट विश्य है वह सिवल सिसाइटी और स्टेट के वारे में आपसे बहुत महले बात कर दी भी स्टेट के भाढ़ना क्या है स्टेट एक ऐसा जो की वाइन के बात करते हैं तो सिवल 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 सिव जिसमें हमने यह देखा कि लोग क्या है जिसे लोग अपना संभू बनाते हैं लोग यानि एक ऐसा वेक्ति जो संभूहों का निर्मान करना है उन संभूहों में अपने रोज को रिस्पॉंसिबिल्टी इसको फूरा एक नॉन पोलिटिकल ओगनाइज़ेशन जहां पर एक एक अपने और एक वेक्ति जो उन खुनामिकन लोग अपड्रेडेड़ है अपने रोल्स और रिस्पॉंसिबिल्टी को अक्टिव of जैक्ति फॉर्शिई कर रहा है उपने डाइज़ों का निर्वहन कर रहा है और अपनी इंट्रेस्सकी ते विबंगों को जोइन कर रहा 272 जिसके माध्यम से एक अच्छी civil society create हो सके. Charles Taylor ने civil society को define करने की कोशिश करी थी. जिसमें उन्होंने बोला कि civil society क्या है? A web of autonomous associations independent of the state. Web of autonomous associations, autonomous यानि स्वायत तो एक स्वायत सम्हू है. जो political system से अलग हैं, जिसके माध्यम से लोगों को एक साथ जोड के लाने की कोशिश की जा रही है. एक common concern दिखाया जाता है, कैसे ये चीज़ा और इसके माध्यम सामिक दूसरे के साथ जोड सकते हैं. और उनका जो existence, जो action है, वो public policy को directly affect करें. क्यों affect कर रही है, क्योंकि हमें क्या होला concerns के अधार पर नागरिकाओं के shared interest के अधार पर विमने सम्हूमों को बना रहा है, तो राजी के लिए अत्यनतावश्यक हो जाता है, कि वो लोगों के सम्हूमों के बारे में समझे, civil society की concept को समझे, civil society की importance को समझे, क्योंकि राजी को पता है कि बना civil society की राजी का अस्तित्व नहीं है, और अगर civil society की concept को राजी ने promote नहीं किया, तो state क्या जो role है, state की responsibilities है, वो full-fledged अखीके से राजी निर्वहन नहीं कर पाएगा, अगर ऐसा नहीं होता है, तो राजी कहीं, या तो वो ballot में ही रह जाएगा, एक nullify concept हो जाएगा, तो civil society की importance बहुत है, राजी के लिए भी, और एक dual, आप कह सकते हैं, एक dual process हो रहा है, जहां पर राजी जो है, वो civil society को समझे की कोशिश कर रहा है, और उनके interests और concerns के आग्माजिक पनी, कहीं नहीं एक समाजिक व समाज से जोड़ कर रखा जा सके, और साथ ही हम क्या देख रहा है, civil society भी स्टेट के बारे में सोच रहा है, क्योंकि जब लोग और बुशों ने, civil society के बारे में बात करें, दोनों ने बहुत है, कि civil society एक ऐसा concept है, जहां से हम लोगों को निकालेगे, social contract में हमने क्या देखा अध़त वर्षों से चली आ रही है, लेकि आज की contemporary perspective में नागरिक समाज के अभाण अतिन्त आवश्यक हो चुकी है, क्योंकि public policy में, decision making में, government की activities में, state के existence को बनाने में, और नागरिकों को उनकी roles and responsibilities को समझाने में, यह जो concept है, अतिन्त आवश्यक है, राज्य के लिए और ऑफ़ाओ के लिए, तो आज लिए जो में हमने आपसे बृत सारे विश्यों के वारे में च pik्षा ख़ई, सबसे नहींरे हम, यह जो अधकार के लारे में हिए, फ़स्दिँ मांग रहे हैं लेकिन क्या मांग रहे हैं कुछ पॉजिद छीज़े मांग रहे हैं कभी नेगे जो सब्सकार के दवारा प्रिया कि जासकता है। तो बासकर में ये तंत्र रण है वो लोग तंत्र है या नहीं है। उसके बाद हमने आप से जेंडर एक्वालिटी के बारे में बात करने की कोशिश करी कि किस तरीके से ग्लाइगित समानता को समाद में स्थाफित करना आते हैं। अवश्यक्त है और अगर जेंडर एक्वालिटी नहीं होता है अगर पॉलिटिक्स में जेंडर के रोल को इडेंटिपाई नहीं किया जाता है तो जो असमानता का कंसेट है वो बना रहे जा है। उसके बाद हमने आपसे कौन साब एकिन नाम रिक्ता हो की आदिकार को प्राफ्ट कर सकता है, कौन-कौन से क्राटिरिया जोचे नाम रिक्ता हू को समझ सकते हैं और हमने आपसे ग्लॉबल सिख़ dalla StvI Media के बारे में मैं धेस्जैस किया और मार्क्स ने भी बोला है, फ्रेटरिक एंजल्स ने भी बोला, मार्क्सिस परस्पेक्टिव भी आया से विए सुसाइटिक है, तो विबन नमातियम से, विबन ने कंसेट्स के तो हम दिया को समझाने की पुशिश करें, तो आज के सतने में बस इतना ही, पाकी चच्चा आप से अगले सतने में करेंगे, नमस्टाव.